Lucknow में RSS सरकार और संगठन के करीब सात घंटों तक समन्वय बैठक चली, जिसमें करीब साढ़े पाँच घंटे तक सीएम योगी भी मौजूद रहे। Meeting में संघ के सर कार्यवाह दत्तात्रेय होसबोले, केंद्रीय संगठन महामंत्री बीएल संतोष भी शामिल हुए। ये बताया जा रहा है कि मैराथन मंथन में आगामी विधानसभा को लेकर चर्चा हुई और चुनावी मैदान में कैसे फतेह करना है, इसको लेकर रणनीति तैयार की गई। इतना ही नहीं, प्रदेश में कोरोना की संभावित तीसरी लहर को लेकर भी बात हुई और संकट से उभरने के लिए विचार विमर्श किया गया। संकल्प हमारे साथ ज्यादा जानकारी के साथ बने हुए हैं। संकल्प, लंबी चली बैठक, ये समन्वय बैठक जो चली थी और सीएम खुद उसमें साढ़े पाँच घंटे तकरीबन मौजूद रहे, निकल कर क्या पाया, क्या जानकारी लग पाई बैठक को लेकर?
देखिए, बिल्कुल इस पूरी बैठक में कहीं ना कहीं जो पूरा फोकस था वो आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर है। इसके साथ ही ये कहा गया कि जितना 2024 का लोकसभा चुनाव पार्टी के लिए इंपॉर्टेंट है, उतना ही उससे और कहीं ज्यादा 2022 का विधानसभा चुनाव भी महत्वपूर्ण है। और इसको लेकर के संघ की क्या भूमिका रहेगी और साफ तौर पे जो जो सपोर्ट सपोर्ट किया जा सकता है। और सबसे बड़ा सबसे बड़ी बात यह है कि ग्रामीण इलाकों में खासतौर से फोकस रखना है और साफ तौर पर इन विषयों पर चर्चा हुई। मुख्यमंत्री ने भी कहा कि कहीं ना कहीं जिस तरीके से पहली और दूसरी कोविड की लहर में जो परिस्थितियाँ उत्पन्न हुई या फिर जो उससे नुकसान हुआ पार्टी को, उसको कहीं ना कहीं अब पूर्ति उसकी करनी है और आगामी लहर के मद्देनजर तैयारियाँ पूरी की जानी है। और कहीं ना कहीं प्रदेश में अगर बात की जाए तो सभी क्षेत्रों में, ग्रामीण क्षेत्रों या शहरी क्षेत्रों, सरकार की उपलब्धियाँ, राज्य सरकार की उपलब्धियों के साथ साथ उत्तर, उत्तर प्रदेश सरकार की उपलब्धियों के साथ ही केंद्र सरकार की उपलब्धियों को भी ग्रामीणों तक कैसे पहुंचाया जाए। कोरोना काल में जो कहीं ना कहीं सरकार की छवि जो कहा, कहा जा रहा था खराब हुई है, जिस तरीके से अव्यवस्थाएँ उत्तर प्रदेश में हो गई थी, उनको कहीं ना कहीं पूरा करने पे चर्चा हुई है। किस तरीके से लोगों के बीच में अपनी योजनाओं का प्रचार प्रसार किया जाए और संघ की इसमें एक बड़ी भूमिका रहेगी। और साफ तौर पे तमाम उन मुद्दों पर चर्चा हुई जिससे कि आगे की 2022 की जो रणनीति है उसको लेकर के कैसे विधानसभा चुनाव में पार्टी जाएगी और कहीं ना कहीं विधानसभा चुनाव कितना इंपॉर्टेंट है, साफ तौर पे इस पे एक लंबी चर्चा हुई और साफ तौर पे उन मुद्दों पर भी चर्चा हुई जो कि लगातार प्रदेश में, हालाँकि इनमें कई मुद्दों पर योगी आदित्यनाथ की बतौर मुख्यमंत्री सराहना भी की गई, कई ऐसे मामले रहे जिन पे चर्चा में, जो कि चर्चा का विषय में रहे, लेकिन साफ तौर पे मुख्यमंत्री की कई जगह तारीफ भी की गई। ऐसे में अब आगे की जो रणनीति है वो 2022 को लेकर के एक बड़ा मंथन चला है, जिसमें मुख्यमंत्री, डिप्टी सीएम समेत तमाम वो शासन के नेता और साफ तौर पे भी स, स, कहा जा सकता है कि संघ, सरकार और संगठन तीनों में जो मंथन कल हुआ है वो आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर हुआ। और साफ तौर पे यह सुनिश्चित किया जाना है कि जन जन तक जो सरकार की योजनाएं हैं, सरकार का कामकाज है, उसको कैसे पहुंचाया जाए और जो प्राइमरी फोकस रहेगा वो ग्रामीण क्षेत्रों में रहेगा। हालांकि तमाम अन्य मुद्दों पर भी चर्चा हुई, लेकिन जो सबसे बड़ा फोकस रहा वो आगामी विधानसभा चुनाव रहा और साफ तौर पे ये कहा गया है कि जितना 2024 का लोकसभा चुनाव।
ठीक, यानी कि 2022 को लेकर पूरी बैठक कह सकते हैं ज्यादातर फोकस यहां पर रही और इसीलिए साढ़े पांच घंटे का समय भी यहां पर CM Yogi Adityanath भी इस बैठक में मौजूद रहे।